हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATIONBITE पर। आज मैं आपके deled 4th semester का जो फर्स्ट पेपर है आरंभिक स्तर पर भाषा के और गणित के पठन व लेखन का विकास करना, वही पेपर लेकर के आई हूँ और उसका फर्स्ट टॉपिक शुरू करने जा रही हूँ जो है आपका भाषाई कौशल। ठीक है, भाषाई कौशल में सबसे पहले आपको पढ़ना है भाषा के बारे में। भाषा क्या होती है तो सभी जानते हैं कि भाषा है क्या, अपने मन के भावों को दूसरों तक पहुंचाना और दूसरों की बात को समझना। एक तरीके से अपने मन के भावों का, विचारों का आदान प्रदान करना ही क्या कहलाता है, भाषा कहलाती है। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, सुनकर, लिखकर या फिर पढ़कर अपने मन के भावों और विचारों का आदान प्रदान करता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि भाषा मानव भावों की अभिव्यक्ति का एक ऐसा माध्यम है, एक माध्यम है या फिर विचार विनिमय का एक साधन है। ठीक है, कुल मिला के है क्या भाषा, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाना और दूसरों की समझना, यानी कि अपने बा-, बातों को या अपने विचारों का आदान प्रदान करने का जो साधन है वही क्या है, भाषा कहलाती है। भोलानाथ तिवारी ने क्या कहा है भाषा के बारे में, उनके अनुसार है भाषा उच्चारण अवयवों से उच्चारित मूलतः यादृच्छिक ध्वनि प्रतीकों की वह व्यवस्था है जिसके द्वारा समाज के लोग आपस में विचारों का आदान प्रदान भी करते हैं। ठीक है, भाषा है क्या कि हमारे मुंह से जो भी अवयव निकलते हैं या जो भी ध्वनियाँ उच्चारित होती हैं उनकी एक ऐसी व्यवस्था है जिससे हम समाज में रहने वाले लोगों के साथ क्या करते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। अगला इसमें है भाषा का महत्व क्या है, तो पहला महत्व है कि विचार विनिमय का सरलतम माध्यम है। विचार विनिमय का मतलब क्या है, आदान प्रदान करना, तो अपने विचारों को आदान प्रदान करने का सरलतम माध्यम है। दूसरा है ज्ञान प्राप्ति का प्रमुख साधन है भाषा। जैसे टीचर्स पढ़ाते हैं तो उनका जो ज्ञान है वो हम तक पहुंच पा रहा है किसके माध्यम से, भाषा के माध्यम से ही। राष्ट्रीय एकता का आधार भाषा है और व्यक्तित्व निर्माण में भी सहायक क्या है, हमारी भाषा है। नेक्स्ट इसका फिफ्थ पॉइंट रहेगा चिंतन एवं मनन का माध्यम है और साहित्य कला का विकास भी किसके द्वारा रहता है, भाषा के द्वारा। ठीक है, इन सभी में भाषा का महत्व है। अगला इसमें है सीटेट में जो आपका क्वेश्चन आया हुआ है कि भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं है बल्कि स्वयं से बातचीत करने का माध्यम भी है। भाषा को एक चीज़ ध्यान रखनी है, सीटेट में भी क्वेश्चन आया था यहाँ पे फिलअप करने को कि भाषा क्या केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही है, तो अभिव्यक्ति का मतलब क्या कि अपनी बात बताना किसी को, तो अभिव्यक्ति का ही माध्यम नहीं बल्कि खुद से बातचीत का माध्यम भी क्या है, भाषा है। भाषा जो शब्द है इसकी उत्पत्ति संस्कृत की भास धातु से हुई है जिसका अर्थ होता है वाणी की अभिव्यक्ति। ठीक है, भाषा की अभिव्यक्ति जो है वो संस्कृत की धातु जो भास धातु है इससे हुई है और इसका अर्थ क्या होता है, वाणी की अभिव्यक्ति। ठीक है, भाषा के भेद अगर हम बात करें कि भाषा के कितने भेद हैं, तो मुख्य रूप से जो भाषा है वो आपकी दो प्रकार की होती है या दो रूप होते हैं, दो भेद होते हैं। पहला है मौखिक भाषा और दूसरा है लिखित भाषा। ठीक है, वैसे तो आपके मुख्य रूप से कितने भेद हैं भाषा के? दो भेद हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। एक आपकी सांकेतिक भाषा भी इंक्लूड कर ली गई है, जिसमें आपको संकेतों के माध्यम से, जैसे पहले आपने प्राचीन समय का इतिहास जो पढ़ा है वहाँ पर सांकेतिक लिपि आपको मिली है संकेत के माध्यम से। तो वैसे रहेंगे आपके मुख्य दो ही रूप, कौन कौन से? मौखिक और लिखित भाषा। भाषा की विशेषता क्या क्या है? तो भाषा प्रतीकात्मक प्रतीकात्मक होती है, भाषा परिवर्तनशील है, भाषा ध्वनिमय है और भाषा का क्षेत्रीय सीमा होती है, ठीक है, एक सीमित क्षेत्र में ही बोली जाने वाली, ठीक है। अगला है आपका पॉइंट, भाषा एक अर्जित संपत्ति है क्योंकि भाषा का संबंध वंशानुक्रम से नहीं होता। बालक आरंभ से ही अपनी भाषा आसपास के वातावरण से सीख लेता है, यानी कि अर्जित कर लेता है। क्लियर? भाषा कैसी है कि अर्जित संपत्ति, यानी कि बच्चा क्या, जैसे आपने देखा होगा कि अपने आसपास जो भी बोली जाने वाली भाषा है बच्चा वही सीखता है। जैसे हिंदी है आसपास, या आप विदेशी उसमें देखें तो जो विदेशी भाषाएं होती हैं वहाँ के बच्चे वो सीख लेते हैं। तो उनके आसपास जो भाषाएं बोली जा रही हैं वो उसी भाषा को, कि उसी वातावरण में रह रहे हैं तो वही भाषा को वो क्या कर लेंगे, अर्जित कर लेंगे, यानी कि सीख लेंगे। और भाषा कठिनता से कहाँ जाती है, सरलता की ओर अग्रसर रहती है। नेक्स्ट है, भाषा की प्रकृति कैसी होती है? तो भाषा नदी के समान सदा चलती रहती है और सदा बहती रहती है, यानी कि हमेशा क्या है, हम इसको सीखते रहेंगे, अर्जित करते रहेंगे। जिस प्रकार नदी धरातल के अनुसार अपने स्वरूप को ग्रहण करती है, ठीक वैसे ही भाषा भी देश, काल एवं सामाजिक परिस्थितियों के अनुरूप अपना स्वरूप का विकास करती रहती है। यानी कि भाषा के अपने आंतरिक गुण व स्वभाव को भाषा की प्रकृति ही कहते हैं, ठीक है। जो भी उसका स्वरूप रहेगा, जो भी उसका स्वभाव रहेगा, वही क्या है, प्रकृति है। और जैसे नदी क्या है, कंटिन्यू चल रही है, बह रही है, सेम वैसे ही भाषा क्या है, धीरे धीरे उसी परिस्थिति में क्या है, ढलती रहेगी, आगे विकसित होती रहेगी, अपना स्वरूप क्या है, बदलती रहेगी। आगे है यहाँ पे आपके भाषा के जो कौशल मैं बता दूँ, भाषा के चार कौशल होते हैं। कितने कौशल हैं? भाषाई कौशल, तो भाषा के चार कौशल हैं। सुबोपली के बारे में आपने पढ़ा होगा, सुनना, बोलना और पढ़ना लिखना, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म है उसकी सुबोपली, ठीक है। सबसे पहला आता है श्रवण कौशल, उसके बाद आपका आता है वाचन, इसके बाद पठन कौशल और फिर आपका लेखन कौशल। क्लियर? सबसे पहले अब आपके यहाँ क्या दिया था, पठन और लेखन का विकास करना है, तो हम पठन कौशल से ही शुरू करेंगे कि पठन क्या होता है। तो लिखित भाषा को पढ़कर, पढ़ने या पढ़कर उसका अर्थ समझने की क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, पठन कहते हैं। यानी कि जो भी लिखा हुआ है उसका, उसको पढ़ना, उसका अर्थ ग्रहण करना ही कहलाता है पठन, ठीक है। अर्थ, बोध और भावानुभूति पठन क्रिया के आवश्यक तत्व हैं। कौन कौन सा? अर्थ ग्रहण करना, बोध और भाव की अनुभूति, ये सारे पठन क्रिया के इंपॉर्टेंट तत्व हैं। लिखे हुए से अर्थ गणना ही पढ़ना कहलाता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ से याद रखना कि जो भी लिखा हुआ है उसका अर्थ ग्रहण होना भी होगा, तभी क्या होगी, वो क्रिया पठन कहलाएगी।
उमा मंगल के अनुसार है कि लिखित सामग्री को पढ़ते हुए अर्थ ग्रहण करने की क्रिया को ही पठन कहा जा सकता है। जो लिखी हुई सामग्री उसको पढ़ रहे हैं और साथ साथ अर्थ भी ग्रहण कर रहे हैं, तभी वो पठन होगा। नेक्स्ट है पठन कौशल के क्या क्या उद्देश्य हैं। तो पहला उद्देश्य रहेगा वर्णमाला के सभी अक्षरों की पहचान कर पढ़ना, आत्मविश्वास जागृत करना, ये भी इसका उद्देश्य रहेगा। विद्यार्थी को तीव्र गति से पठन का अभ्यास कराना, छात्रों में एकाग्रता, तत्परता, रुचि का विकास करना पठन का ये उद्देश्य है। साथ साथ स्वाध्याय की आदत का विकास करना, क्योंकि पठन आपको पढ़ना, आपने पढ़ा है, पठन दो प्रकार का होता है मुख्य रूप से, एक मौन पठन और एक सस्वर पठन, ठीक है, जिसमें आपका मौन वाचन सस्वर वाचन आते सेम वैसे ही। तो मौन में क्या होगा, आराम से मन में पढ़ेंगे उसको, तो सीधी सी बात है स्वाध्याय के लिए हम प्रेरित करेंगे बच्चों को, तो स्वाध्याय की आदत का विकास करना भी आपका पठन में आ जाएगा। और नेक्स्ट आ जाएगा कि पठित वस्तु, विषय वस्तु का केंद्रीय भाव ग्रहण करना, ये सभी क्या रहेंगे, पठन कौशल के उद्देश्य रहेंगे। इसके बाद आगे है पठन का क्या महत्व है, तो पठन शिक्षा की प्राप्ति में सहायक है। पठन जो है वो मनोरंजन का साधन भी है, जैसे आपकी पत्र पत्रिकाएँ हो गई, कहानी हो गया, अखबार हो गया, बच्चों की आती है ना बाल पत्रिकाएँ, बाल पुस्तिकाएँ, जिसमें कहानियाँ दी होती हैं, छोटी छोटी शॉर्ट स्टोरीज, तो ये सब क्या होंगी, बच्चों के मनोरंजन का साधन भी होंगी, उनको एकाग्र करेंगी, उनका, उनमें रुचि का विकास करेंगी, ताकि क्या है अपना पढ़ने में वो मन लगाएंगे। नेक्स्ट है पठन कौशल ज्ञानो, ज्ञानोपार्जन का साधन है, जैसे देश विदेश की वस्तुएं, चीज़ें के बारे में जानकारी हो गई, जो भी चल रहा है करेंट में, वो सारी चीज़ें मिलती रहेंगी पठन कौशल से। और सामाजिक, राजनीतिक, साहित्यिक, सांस्कृतिक विकास के लिए भी इस पठन का विशेष महत्व है। अगला है पठन के प्रकार। तो पठन जो है आपका वैसे तो मुख्य रूप से दो ही हैं, मौन पठन और सस्वर पठन, लेकिन है क्या, अलग अलग वैज्ञानिकों ने अलग अलग प्रकार के पठन बताए। तो मौन पठन में आपका क्या होता है कि लिखित भाषा को बिना उच्चारण किए शांतिपूर्वक मन मन में पढ़ना और उसका अर्थ ग्रहण करने की प्रक्रिया ही कहलाती है मौन पठन। मौन पठन में क्या है कि आवाज़ नहीं निकलेगी, मन में ही पढ़ना है और उसका अर्थ ग्रहण करना कहलाएगा मौन पठन। इससे बच्चों में क्या होता है, चिंतन और मनन शक्ति या तर्क शक्ति का विकास होता है। चिंतन और मनन का ज़्यादा विकास होगा, तर्क का तो इतना नहीं, लेकिन चिंतन मनन ज़्यादा विकसित होगी। साथ साथ बच्चा एकाग्रचित भी रहेगा और स्वाध्याय उसका होता रहेगा, ठीक है। स्वयं से अर्थ ग्रहण करने की क्षमता बच्चे में विकसित होती रहेगी। सस्वर पठन क्या होता है कि इसमें बालक बोल बोल कर बोल बोल कर लिखित सामग्री को पढ़ते हैं। यह पठन की प्रारंभिक अवस्था है। जब शुरुआत में बच्चों को पढ़ाया जाता है तो बोल बोल कर ही पढ़ाया जाता है। इससे क्या है, बच्चे में उतार चढ़ाव हो गया, आरोह अवरोह हो गया, इन सभी का विकास या इन सभी का अभ्यास होता रहता है। जैसे कविता है एक अलग तरीके से पढ़ी जाती हैं, कहानियाँ अलग तरीके से पढ़ी जाती हैं, तो उनमें भेद करना या उनमें जो उतार चढ़ाव रहेगा वो भी क्या होगा, सस्वर से ही विकसित हो जाएगा।
नेक्स्ट है मुद्रा भाव पठन। तो शिक्षक बच्चों से उनकी भाषा की पुस्तक से मुद्रा भाव पठन करा सकते हैं। बच्चे उन चित्रों को देखकर बच्चों से क्या है प्रश्न कर सकते हैं। मुद्रा भाव में क्या है कि जो भी चित्र वगैरह दिए होंगे उनसे प्रश्न पुटअप कर सकते हैं कि ये चीज़ क्या है, इस तरीके से, तो वो मुद्रा भाव पठन हो जाएगा। इसके बाद अगला है दृश्य पठन। तो शिक्षक बच्चों को भ्रमण पर ले जाएं, विभिन्न जो दृश्य हैं उनको दिखाएं और उनसे पूछते रहें क्वेश्चंस। तो ये होता है दृश्य पठन। जो भी सीन है, दृश्य क्या है, सीनरी रहते हैं या सीन रहते हैं, तो कहीं ले गए हैं भ्रमण पर, जैसे भ्रमण आपका आया था ना, भ्रमण विधि इसी में आ जाती है। तो उसमें क्या है कि जो भी आसपास के चित्र रहेंगे उनसे बच्चों से क्वेश्चन पूछते रहेंगे, जैसे पेड़ है तो ये क्या है, इस तरीके से। और वहाँ पे हम बच्चों से कहानी गढ़ने को भी कह सकते हैं कि चलिए ये जो भी आपको दृश्य दिख रहे हैं इससे जुड़ी हुई कोई कहानी बनाइए, तो बच्चों में सृजनात्मकता भी आती रहेगी। अभिनय पठन क्या है, अभिनय में बच्चों को विशेष रुचि होती है। जैसे पता ही है कि नाटक वगैरह हो गया या ऐसी कुछ चीज़ें बता दो बच्चों को, वाद विवाद वगैरह कुछ भी करवाते रहिए तो बच्चे वहाँ पर क्या है ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, ज़्यादा सीखने का प्रयास करते हैं। तो अभिनय में क्या है कि बच्चों की विशेष रुचि रहती है, वह अपने परिवेश के ही परिवेश की चीज़ों को ही देखकर, सुनकर, हंसने, रोने, गिरने, डराने, पशु पक्षियों की बोली निकालने का अभ्यास कर, करते रहते हैं। तो ये हो जाता है अभिनय पठन। नेक्स्ट है चित्र पठन। तो पुस्तकों में दिए गए चित्रों की मदद से पठन करना। अक्षर पठन में क्या है, जैसे फ्लैश कार्ड वगैरह हो गए, इनके माध्यम से फ्लैश कार्ड आपका आया था जिस कार्ड के ऊपर कुछ वर्ड्स वगैरह लिखे होते हैं उनको अरेंज करना होता है, तो वही होता है आपके फ्लैश कार्ड। अक्षर पठन इसी के माध्यम से कराया जाता है, फ्लैश कार्ड के माध्यम से ही। तो फ्लैश कार्ड के माध्यम से बच्चों में जो अक्षर पठन की योग्यता है उसको विकसित करना, करना आ जाएगा इसमें अक्षर पठन में। नेक्स्ट है शब्द पठन। तो बच्चा जो है वो अक्षर पहचानने लगेगा तो उसका शुद्ध उच्चारण करने लगेंगे, तब उसे बिना मात्रा वाले शब्दों का पठन कराना चाहिए, जैसे कमल इस तरीके से, ठीक है, नकल, ठीक है, ऐसे ही सड़क, इस तरीके से शब्द आ जाएंगे। मात्रा पठन, शब्द पठन जब हो जाएगा उसके बाद आ जाएंगे हम मात्रा पठन पे। अक्षर पठन के बाद शब्द पठन और शब्द पठन के बाद मात्रा पठन। जैसे होता है ना पहले एक एक अक्षर जैसे फ्लैश कार्ड पे बना हुआ है, का, का से क्या है, कबूतर है, तो इस तरीके से जब वो बच्चा अक्षर सीख जाएगा उसके बाद उन अक्षर को जोड़ जोड़ कर बिना मात्रा वाले शब्द, जैसे नल हो गया, पहले तो दो दो वर्ण को जोड़ करके नल, कल, ठीक है, खग, इस तरीके से हो। उसके बाद फिर शब्द जैसे कमल, बड़े बड़े शब्द करवाएंगे और फिर बाद में क्या आ जाएंगे मात्रा वाले, ठीक है, जैसे आम हो गया, आ, आ की मात्रा, फिर ई की मात्रा, इस तरीके से। पठन शिक्षण की विधियाँ, ये आपका अगला टॉपिक रहेगा, ठीक है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में यहाँ से करेंगे। आज इतना ही रखते हैं, ठीक है, मिलेंगे फिर आपकी अगली क्लास में। बाकी क्लासेस जो भी हैं आपकी वो भी जल्दी ही शुरू हो जाएंगी। अभी थोड़ी सी चीज़ें डिस्टर्ब चल रही थी, कोशिश करेंगे कंटिन्यू आपकी क्लास चलती रहे। आज इतना ही रखते हैं, ठीक है, मिलेंगे फिर आपकी अगली क्लास में। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye, take care.